सत श्री अकाल दोस्टो के में हो दोस्तो अखवार दे वीच सहाइट प्रफैसरा दी पड़ती दे स्वनद वीच आज काफी कुछ छपया हो थी जी में कि तुन्हें पता है कि पंजाब दे गोवर्मेंट कालजां वीच 1188 सहाइट प्रफैसरा दी परती निकले होई है और फिल्हाल एक कोट केस कारण स्टेग ते विचकार है जैसी एक कह सकते हैं कि हुन ओ स्लेक्टर कैंडिट अपनी अवाज बलंद कर रहे ने जिनना नो ओफर लेटर तक मिल चुके ने जा जिनना नो मिलना बाकी ने मुद्दा कीए ओदे उते बाच गल कर देयां पहला ए देख लेंदे हैं कि अख्वार्च की लिख्या है अद विचकार लटकी परती परकरिया तुरंत पूरी करे सरकार सहाइक परफेस्णा दा केना ए है जो स्लेक्टर ने इस विच उना मंग किती कि उना दी परती परकरिया जो की अद बिचकार लटक रही है तुरंत पूरा किता जावे उसनू इस दे नाल ही उना ग्यारा सो अठवजा असिस्टन परफेसर परहंट पंजाव दा गठन किता बुलारिया ने कहा कि उपरोक्त परिकरिया अदालती कारवाई बेच उलजी होई है अते सरकार अपना पक मजबूती नाल पेश नहीं कर रही है जिस कारण परती ते रोक बरकरा रखी गई है उना किया कि इस नोकरी ले नियुक्त किते गए उमीदवार सरकारी अर्द सरकारी जा प्राइवेट नोकरिया तो अस्तीफा देख के आए ने जोदो की कहिया नहता अपने खोज अते फैलोशिप भी अद विचाले छड़ देती है अते हुन उन्ना अदा पवेकर अट क्या होया है जथे बंदिया ने आगुआ करम जीत सिंग अते जस्परी सिंग ने मांग केती कि सरकार अपना पक सकती नाल अदालत विच रखे ताँ जो अमीदवारा नो इनसाफ मिल सके तो उसी जान लिया होना है दोस्तो इस तो बाद में तो एवी नोलस दे देना कि बी एककी बाई निमंबर नो एक्जाम होया सी बहुत जल्दे दा रिजल्ट भी कोशित होया उस तबाद सक्रूटनी होई स्क्रूटनी जानी डॉक्मेंट वेरिफिकेशन और उस तबाद ओफर लेटर भी सोंपे गए ते मने जा रहे कि साथ सो दे करीब कैंडिट्स नो ओफर लेटर तक अलग अलग सब्जेक्ट वे दिखते जा चुके ने ठीक है ग्यारा सो अठवनजा टोटल परती है जद वे साथ सो नो ओफर लेटर तक मिल चुके ने दोस्तो 25 साल दे बाद परती आया सी ते ग्यारा सो अठवनजा दा ए आंकडा छोटा नहीं है क्योंकि काफी सारे साथिया नो अमीद सी कि ए परती सिरे चड़ेगी और उन्हा मेंत किती मेरिट विच नंबर लिया उस तो बाद जदो एंज पाना कोई वर्त जावे कि परती किसे कारण रूल जावे ज़र रही है जमे कि तो नो पता है तो फिर गुसा ता अंदा है सरकार दे उत्ते ओरोप लगाए जान दे ने कि सरकार एक एक परती नो साल डेर साल दो साल तक लेंका के रख दिए लेकिन ऐ परती तब 50 दें अंदर खतम हो रही से मतलब कह सकते तो आप किने मुकमल गता जाना खी लेकिन होया किosed यह जिन्नर किस लगाए जाके उन्हागत बाकिए अँची कह सकते है कि लोग तात्रिकत कार है लेकिन इत्थों तक कि ओफलैटर दे के उन्हानों ज्वाइन तक नहीं करन देना कितने किते इस वाल उठाए जा सकते और सरकार दे उत्ते भी उठने चाहिए देने कि उन्हाने अपना मजबूती दे नालपक जड़ाया कोट दे विच क्यों नहीं सरकार लेट करे ता भी प्रोबलम है सरकार जल्दी करे ता भी प्रोबलम है तो सरकार किते जाए मैं सरकार दा समर्थन नी करता है किसे भी हग तो मैं सरफ एना केना चमदाया कि जिनना बच्चा मेंत किती मैट दे विच नाम आया ओफलैटर तक मिल चुके ने उन्हादा की कसूर है जिना बच्चया दा नंबर नहीं आया अगर उन्ना दा नंबर आ गया हुँदा की ओ कोड के से लगां दे ज़िए कुछ यूट्यूब चैनल एहो जी पाशा बरतरे ने अपने थंब नेल दे विच अशुब मैं कहा सकता कि एहो जहे शव्द बरतरे ने थंब नेल द अंदे ने असलियत कि अगर उसदा बच्चा मैं वो यूट्यूब चैनल ने बोल रहा हैं अगर उसदा बच्चा अगर इस मेरिट दे विच हूँदा की ओ आवाज उठंदा इन्ना बच्चया ने मेंत कि तो उसी जानो जा कि उन्हें पीएसडी दे विच पीकी किता की की सर्च पेपर शापे ने जड़े स्लेक्ट होई ने पीएश्डी होल्डर ने जातर एमफिल कर रखी है और जड़े एम में ने उनना काफी बार जेरफ क्लेर कर रख्या है ते किसे भी पक्तों में यह नहीं कहूंगा कि ए बच्चे किसे भी स्तर्ते काटने पूरी टकर देने जी नोलेज बाद हुए ते इस अखवार दे विच नहीं बलकि केई अखवारां दे विच एक ख़बर शपी होई है हिंदी विच भी पढ़ देना है कि अधर में लटकी भरती परिक्रिया तुरंत मुकमल करने की मांग कर रहे हैं जे सहाय प्रफेसर है अलग-अलग खवार पढ़ सकते पंजाब इस सरकार जो अपना पख ही मजबूती देनाल नहीं रख रही है और बकीला नू जाकर पूछो जड़ा सरकार दा पक रख रहे नहीं इना बच्चें दा पक रख रहे ओंकुछ नोलेज नहीं देन देने हैं तो मैं ही कमागा कि पैसे दे दम ते केस ल परती देनाल भी होएं क्योंकि ए परती लग पग मुकमल होंदी कगारते हैं ते इनों मुकमल किता जाएं तानवात